तीन महीने का जो लॉकडाउन हुआ ये कोरोना में, राइट, तो लोगों ने क्या किया ये तीन महीने, तीन महीने सबने मेहनत बंद कर दी, जो फिजिकल एक्टिविटी थी वो बंद कर दी, बाहर तो निकलते नहीं थे और घर पर बैठे थे, तो सब क्या करते थे, भाई आज खाने में क्या है। और जो घर की जो हाउस वाइफ होती थी उनको भी एक मौका मिल गया करतब दिखाने का, समझो नहीं आज तो वड़ा पाव है, आज तो पिज्जा है, आज तो ये, तो सबने तीन महीने इतना खाया कि सबने अपना weight gain किया, राइट। तो जैसे कि यहाँ पर सब लोगों के रिप्लाई आ रहे हैं कि ये वन बिलियन डॉलर, तकरीबन तकरीबन वन बिलियन डॉलर का मतलब डॉलर का कीमत है वो प्लस माइनस होता है, पर मैं एक अगर राउंड फिगर लूं तो eight thousand crore rupees, one billion dollar बराबर एट थाउजेंड करोड़ रुपीस। और आप इसको अगर तीन सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, जो अभी ये इंडस्ट्री का मार्केट है, तो आपको समझ में आएगा तीन सौ इंटू एट थाउजेंड डॉलर करेंगे तो आप समझ सकते हो ये कितनी बड़ी इंडस्ट्री है। अगर उसमें से हम पॉइंट जीरो वन परसेंट भी, मैं वन परसेंट की भी बात नहीं कर रहा हूँ, point zero zero one percent में भी पहुंच पाए ना, तो सोच के देखो क्या कर सकते हैं। चलिए, ये तो वर्ल्ड वाइड मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ, तो खुद आप खुद विचारो, इतने लोग मोटे हो रहे हैं, इतने लोग मोटे बढ़ रहे हैं कि ये इंडस्ट्री लगातार ग्रो ही हो रही है। और आप खुद समझो ना कि आने वाले समय में ये इंडस्ट्री है वो तो बढ़ने ही वाली है, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि रातों रात चमत्कार हो गया और लोग जो मोटे थे वो पतले हो गए, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला, ये इंडस्ट्री ग्रो होने ही वाली है, राइट। अब ये तो world wide world wide market था। अब India की अगर मैं बात करूं, India में क्या है स्थिति, तो फ्रेंड्स ऐसा बोला जाता है दो हज़ार उन्नीस का जो डेटा था वो ये कहता था कि पूरे देश में 17.4% लोग है वो ओवरवेट है। मतलब आप ऐसा समझो कि जो हमारे सामने दस लोग खड़े हैं उसमें से नहीं, हमारे सामने आप ऐसा समझो सौ लोग खड़े, उसमें से बीस ऐसे लोग हैं जो मोटे हैं, राइट। और ऐसा प्रिडिक्शन कर रहे हैं जो निष्णात लोग हैं, वो ऐसा प्रिडिक्शन कर रहे हैं कि आने वाले कुछ सालों में, मतलब दो हज़ार साठ तक देखे तो मोटे लोग बढ़कर 64.5 हो जाएंगे। यानी कि आपको, आप तीन लोगों को देखोगे ना, उसमें से दो लोग ऐसे हो गए जो मोटे हैं। ये आने वाला समय है और इसको कोई रोक नहीं पाएगा, ऐसा है। तो India का भी मार्केट इतना बड़ा है जिसका हम, मैं और आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। और ये डेटा ये भी कहता है कि पुरुषों के मुकाबले जो महिला है वो ज्यादा ओवरवेट होती है। पुरुषों के मुकाबले महिलाएं ज्यादा ओवरवेट होती है। इसका रीजन भी है क्योंकि ज्यादातर लेडी को ये आदत होती है दोपहर में खाने के बाद सोने की।
और ये one of the biggest reason माना जाता है कि खाने के बाद तुरंत हम जो दोपहर को सोते हैं तब हमारा weight gain होता है। और बहुत सारे और भी रीजन है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन India का भी बहुत बड़ा मार्केट है, राइट। अब अगर हम ऐसा गिने कि टॉप प्लेयर्स कौन से हैं, जो अगर इतना बड़ा मार्केट है तो कवर इसको कौन कर रहा है, अगर इसको समझा जाए तो वर्ल्ड वाइड टॉप प्लेयर्स कौन है जो weight loss में काम करते हैं, तो सबसे पहले पहला नंबर आता है डब्ल्यू डब्ल्यू इंटरनेशनल, जो यूएसए की कंपनी है। इनका टर्नओवर तो मैं आपको अभी बता ही नहीं सकता, इतना ज्यादा ये लोग टर्नओवर करते हैं। सेकंड रैंक पर जेनी क्रैक करके कंपनी है, ऐसे थर्ड रैंक, फोर्थ रैंक और फिफ्थ रैंक जिसमें हर्बल लाइफ का नाम है। और आपको ये टॉप फाइव कंपनीज जो मैंने बताई वो सारी अमेरिका की है, सारी यूएसए की कंपनीज है। और इसमें से शायद आपने किसी एक का नाम सुना होगा, किसी ने सुना है इसमें से किसी का नाम? तो एक कंपनी का नाम आप सबने सुना होगा, बाकी किसी का आपने नाम नहीं सुना होगा, राइट। तो ये टॉप फाइव कंपनीज है। बस हम लोगों को मिलके इतनी मेहनत करनी है कि भाई हमें भी ये टॉप फाइव में आना है, क्योंकि वो दम, वो दमदार प्रोडक्ट हम लोग, हम लोगों के पास ऑलरेडी है, राइट। तो टॉप फाइव ये मार्केट है। आगे बढ़ते हैं, जैसे यहाँ पर आ रहे रिप्लाई भी हमने हर्बल लाइफ नाम सुना है, जरा सोच के देखो वर्ल्ड में फिफ्थ नंबर की कंपनी है हर्बल लाइफ weight loss में, मतलब weight management में, और India में भी टॉप कंपनीज में उनका नाम आता है। और अगर मैं आपसे पूछूं पहले नंबर की weight management की कंपनी है, तो मेरे ख्याल से मुझे ये बताते हुए मतलब बता सकता हूं मैं कि हर्बल लाइफ नंबर वन है। और अगर मैं आपको ये पूछूं नंबर टू कौन है, तो शायद हम लोग क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे, राइट, क्योंकि नंबर टू भी नहीं है कोई, तो किसी को तो बनना पड़ेगा ना, राइट। तो यस वी आर रेडी, और हम लोगों की ये पूरी टीम भी रेडी है, हम मिलकर ये काम कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि कितने टाइप की ट्रीटमेंट होती है weight loss की, अगर ये हम देखें तो एलोपैथी हो सकती है, राइट। एलोपैथी में हालांकि अभी तक कोई सक्सेसफुल नहीं है, लेकिन ऐसा सुना है कि एक दो कंपनीज ने ऐसा फॉर्मूला बनाया है एलोपैथी में भी, लेकिन एलोपैथी के साइड इफेक्ट भी बहुत सारे होते हैं। होम्योपैथी में भी मुझे मतलब ये ट्रीटमेंट हो सकती है, बट ऐसा कोई ऐसा अभी सुना नहीं है जो होम्योपैथी में ट्रीटमेंट कर कर बहुत फेमस अभी हुआ हो। यूनानी है, नेचुरोपैथी है, ये सारे तरीके से weight loss किया जा सकता है। और सबसे लास्ट में मैं आपको बताना चाहूंगा आयुर्वेदा, आयुर्वेदा में भी weight loss के सटीक सॉल्यूशन के बारे में बताया गया है, राइट। आयुर्वेदा में प्रूवन तरीके दिए गए हैं जिस जड़ी बूटियों का यूज करके, मतलब हमारे ऋषि मुनियों ने ये कहा था, उनको पता था आने वाले समय में सब मोटे होने वाले हैं, और उनको ये भी पता था आने वाले समय में पिज़्ज़ा का इन्वेंशन होगा, बर्गर का इन्वेंशन होगा, वड़ा पाव का इन्वेंशन होगा, फिर नूडल्स का इन्वेंशन होगा, मंचूरियन का इन्वेंशन होगा, ये सब उनको पता था। उनको ये भी पता था फिर लोग मोटे भी हो गए, तो उन्होंने तब ये बता दिया था कि ये सारी जो जड़ी बूटियां है ये मोटापे में काम आने वाली जड़ी बूटियां है, राइट। अब आयुर्वेदा में भी अगर हम देखें, आयुर्वेदा में भी अगर हम देखें तो आयुर्वेदा में India में टॉप कंपनीज कौन सी है अगर हम उसका सर्वे निकालें, जैसे डाबर है जो टॉप कंपनीज मानी जाती है आयुर्वेदा में, फिर सांडू है, बैद्यनाथ है, ये सारी कंपनीज के आपने नाम सुने होंगे। फिर झंडू है जो टॉप कंपनीज में आती है, पतंजलि है, राइट, इसका भी सबने नाम सुना है। ये सारी कंपनीज है जो टॉप कंपनीज है आयुर्वेदा में, राइट। बट आपको मुझे ये मैं मतलब बता रहा हूं कि ये इतनी टॉप कंपनीज है आयुर्वेदा में, आयुर्वेदा में प्रूवन फॉर्मूला भी है weight loss के, बट फिर भी ये पांचों जो कंपनी जो टॉप कंपनीज है उसके पास भी कोई प्रूवन फॉर्मूला नहीं है weight loss का। क्या आपने ऐसा कभी सुना है कि भाई उन्होंने डा, डाबर की weight loss की टेबलेट ली और उनका weight loss हो गया? या आपने कभी ऐसा सुना है कि भाई उन्होंने झंडू की weight loss की प्रोडक्ट ली और उनका weight loss हो गया है? तो सोच के देखो, टॉप कंपनीज जो India में है उनके पास भी कोई फॉर्मुलेशन नहीं है जिससे weight loss हो सके। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि weight loss सबसे बड़ी समस्या है आज के समय की, मतलब वेट वेट जो लोगों का मोटापा है ना, वो सबसे बड़ी समस्या हो चुका है, पर फिर भी सॉल्यूशन अवेलेबल नहीं है, राइट। तो घबराने की जरूरत नहीं है कि जब सारे दरवाजे बंद होते हैं तो ऊपर वाला कोई ना कोई रास्ता खोलता ही है, राइट। और मुझे बताते हुए बहुत ही प्राउड फील होता है कि हम लोगों के पास एक ऐसा फॉर्मुलेशन है teamex Beautilook, जो मैं ऐसा कह मतलब हम ऐसा कह सकते हैं कि India number one ayurvedic weight loss product. क्यों? क्योंकि दूसरों के पास अभी फॉर्मुलेशन नहीं है और हम लोग इसके ऊपर बहुत जबरदस्त काम कर सकते हैं। नंबर वन होने का और एक रीजन भी मैं आपको बताना चाहूंगा। जैसे आपने इनको तो देखा ही होगा, उर्वशी रौतेला, राइट, और ये मिस यूनिवर्स है और ऐसी कोई ब्यूटी कॉन्टेस्ट है ही नहीं पूरे वर्ल्ड में जिसको इन्होंने ना जीता हो। सारी ब्यूटी कॉन्टेस्ट विनर ये रह चुकी है, मैंने नीचे लिस्ट भी दिया हुआ है। तो Teamex Retail Ltd की official brand ambassador Urvashi Rautela है। और जरा सोचो, कोई भी ब्रांड एम्बेसडर कम कब बनता है कोई प्रोडक्ट का? जब उनको वो प्रोडक्ट पे कॉन्फिडेंस हो, राइट। अभी बहुत सारी बहुत सारे इनके वीडियोस भी हम लोगों को मिलने वाले हैं थोड़े टाइम में, और बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट भी आने वाली है आने वाले समय में कि ये एक इंटरनेशनल सेलिब्रिटी जो हम लोगों की प्रोडक्ट है जिनको प्रमोट करने वाले, तो ये हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है। जैसे इनकी आप प्रोफाइल भी दे देख सकते हो। अभी लास्ट टाइम जो लास्ट वर्ल्ड कप हुआ था, ये वर्ल्ड कप की भी ब्रांड एम्बेसडर रह चुकी है, राइट। तो उर्वशी जी का हम लोगों के साथ ब्रांड एम्बेसडर का कॉन्ट्रैक्ट है, राइट। जैसे मैं आपको, मैंने लास्ट टाइम ये वीडियो दिखाया था, अगर आपको तो शायद इसका आवाज तो नहीं आएगा, वीडियो आपको दिख रहा है क्या? हम्म, जैसे जो हम लोगों का जो शूटिंग हुआ था, दिख रहा है वीडियो?
Okay guys, <laughs> I mean, uh, so uh, we were shooting today, it was pretty intense.
देखिए, हो सकता है इंटरनेट के इश्यू के कारण शायद आपको पूरा वीडियो सही से ना दिखा हो। बहुत जल्द ये सारे वीडियोस आप लोगों को भी मिल जाएंगे, तो उसका आप बेनिफिट फिर उठा पाओगे। अब कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो, चलिए मैं ये चैट ये सब थोड़ा साइड में कर देता हूँ, अभी थोड़ा फोकस करते हैं प्रेजेंटेशन के ऊपर। कुछ सवाल, कॉमन सवाल है जो मार्केट में हम लोगों के पास आते हैं, जैसे कि क्या आप बढ़ते बढ़ते हुए वजन से परेशान है, राइट। फिर मार्केट के अलग अलग प्रोडक्ट जूस लेकर अगर आप थक गए, और रिजल्ट भी नहीं मिल रहा है। ये कॉमन क्वेश्चन है लोगों के। फिर वजन तो कम होता है, बाद में फिर से बढ़ जाता है। जब तक कोर्स करते हैं तब तक वजन कम हो जाता है, लेकिन जैसे ही कोर्स बंद किया फिर से वजन बढ़ जाता है। डाइट और एक्सरसाइज के बिना वजन कम करना क्या पॉसिबल है? क्योंकि देखो आज लोगों के पास शायद डाइट और एक्सरसाइज भी फॉलो करने का टाइम नहीं रहता है, क्योंकि लाइफ ही ऐसी है सबकी, राइट। फिर मैं तो बहुत कम खाना खाता हूँ फिर भी मेरा वजन बढ़ रहा है, ये मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, राइट। फिर मोटापा क्या है, क्या आपका वजन नॉर्मल है? तो सबसे पहले आपको अगर आपका वेट नॉर्मल है कि नहीं वो जानना है तो आपको आपका बीएमआई चेक करना चाहिए। बीएमआई का बहुत सिंपल फॉर्मूला है, आपको आपका जो भी वेट है और आपकी जो हाइट है उसका स्क्वायर अगर आप निकालोगे तो आपका बीएमआई है वो निकल जाएगा। एक चीज का ध्यान रखना है, जो हाइट है उसको मीटर में लेनी है, राइट। अगर आपको हाइट फीट में पता है तो वो आपको मीटर में कन्वर्ट कर देनी है गूगल में जाकर, और बीएमआई आपका जो भी आएगा उस हिसाब से फिर रेटिंग मिलता है भाई आपका वेट परफेक्ट है या आप अंडर वेट है वो या ओवर वेट हो। तो आपको पहले आपका चेक करना है आपका ओवर वेट है या नहीं, राइट। वो बीएमआई से आपको पता चलेगा, उसका पूरा फॉर्मुलेशन यहाँ पर दिया हुआ है। अब ये चीज समझना बहुत जरूरी है कि मोटापा होता क्या है। जैसे हम जो खाना खाते हैं वो जनरली वो तो एनर्जी में यूज हो जाता है, जो भी हम रोजमर्रा की लाइफ में जो भी भागदौड़ करते हैं उसमें वो एनर्जी वो सब यूज होता है। बट बहुत एक्सेस जो एनर्जी मतलब एक्सेस जो खाना खाते हैं तो वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पर दिया गया है, देखिए फैट भी दो तरह की होती है, ये चीज समझना बहुत जरूरी है कि एक होती है सबक्यूटेनियस फैट और एक होती है विसरल वाइसरल फैट, राइट। अब जो सबक्यूटेनियस फैट है वो जैसे हमारी अभी स्किन है उसके नीचे की ये जो फैट है उसको सबक्यूटेनियस फैट बोला जाता है। जैसे हमारे पेट में जो चर्बी अभी जमा हो रही है तो वो सब भी सबक्यूटेनियस फैट है। तो ये जो सबक्यूटेनियस फैट है वो हार्मफुल नहीं है, ये इतनी हार्मफुल नहीं होती है। बट जो विसरल मतलब वाइसरल जो फैट होती है, विसरल फैट, ये बहुत ही हार्मफुल होती है क्योंकि ये हमारे ऑर्गन के आसपास एक लेयर बनाता है जो फैट का। तो अगर आपका आ, समझो शरीर बढ़ा हुआ है और विसरल फैट ज्यादा है तो आने वाले समय में बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां होने का खतरा रहता है। और आप सोचो ना, जैसे हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं अगर उसके आसपास जो चर्बी अगर जमा हो जाती है तो उसको काम करने में भी दिक्कत होती है। जैसे हार्ट है तो उसको धड़कने में दिक्कत होगी, राइट। तो इसलिए ये विसरल फैट है वो बहुत ही खतरनाक इसको माना गया है। इसका एक रिपोर्ट भी आता है, वो भी आप करवा सकते हो भाई आपकी जो फैट है वो कितनी ज्यादा है, जो विसरल फैट है वो।
बट हमें इसके बारे में क्या सोचना, हमें तो Beautilook लेकर मेहनत कर कर बस अपना वेट है उसको कंट्रोल में लाना है। और यही हमारा मकसद है कि जितने भी लोग हैं जो ओवरवेट से पीड़ित है तो उनका वेट है वो नॉर्मल करना, राइट। अब जैसे मान लो वेट ज्यादा है तो क्या-क्या समस्याएं उत्पन्न होती है, राइट, ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो तीन तरह से समस्याएं उत्पन्न होती है। एक मेडिकली प्रॉब्लम हो सकते हैं, फिर मनोवैज्ञानिक मतलब मानसिक प्रॉब्लम हो सकते हैं, और सामाजिक प्रॉब्लम। ये तीन तरह की समस्या आती है, बहुत ध्यान से समझना। अगर किसी का वेट बढ़ गया है, देखिए ज्यादातर लोग हमें कैसे मिलते हैं पता है, वेट बढ़ा हुआ होता है फिर भी वो सीरियस नहीं होते, क्या तो भगवान की कृपा है। बट जो ज्यादा वेट है वो सही में हम लोगों के लिए बहुत खतरनाक होता है। क्या-क्या समस्या आ सकती है, जैसे डायबिटीज, ज्यादातर डायबिटीज के जो पेशेंट है तो वेट ज्यादा होने के कारण उनको डायबिटीज होने की संभावना रहती है। आज ब्लड प्रेशर है वो कॉमन हो गया है, अ, मतलब बीस तीस साल की एज में ब्लड प्रेशर आ रहा है, तो उसका भी एक रीजन ये है कि अगर आप ओवरवेट है तो बीपी आने की सबसे ज्यादा संभावना रहती है। फिर आजकल देखिए बच्चे ना होना ये सबसे बड़ी समस्या है हमारे समाज की, तो उसमें भी ऐसा पाया गया है कि जितने भी मोटे लोग होते हैं तो उनको ये समस्या ज्यादा रहती है। कोलेस्ट्रॉल बहुत ही कॉमन हो गया है। अब देखना आज कोई भी अगर रिपोर्ट करवाएगा ना तो कुछ चीजें तो कॉमन मिलती है, बी ट्वेल्व की कमी, डी की कमी और कोलेस्ट्रॉल तो गिफ्ट में आता है, राइट। तो कोलेस्ट्रॉल की भी समस्या कॉमन है जो मोटापे के कारण आ सकती है। हृदय रोग, हार्ट अटैक के केसेस बढ़ रहे हैं, उसमें मुझे आपको ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। ये सभी चीजें मोटापे का कारण हो। आप में से बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा सर मेरे बाजू में तो एक पर्सन था, उनको अटैक आया तो वो तो मोटे नहीं थे फिर भी उनको अटैक आ गया। तो बहुत बार ऐसा होता है कि सबक्यूटिनियस फैट नहीं बनी है, सीधी वाइसरल फैट बनी हुई है, यस, तो उसके कारण भी उसके ऑर्गन में तकलीफ हो सकती है, राइट। बहुत सारे वैसे रीजन होते हैं, बट ये तो मैं एक आपको एक रीजन बता रहा हूँ। महिलाओं में पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या आज कॉमन हो चुकी है जो मोटापे के कारण हो सकती है। फिर वेट बढ़ेगा तो उसका लोड आएगा कहाँ, तो वो पैरों पे आएगा, घुटनों पे आएगा, तो घुटने जाने की संभावना रहती है अगर वेट ज्यादा है तो, और कैंसर तक की बीमारी होने की संभावना रहती है, राइट। मनोवैज्ञानिक मतलब मानसिक तौर पे क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है, तो इंसान डिप्रेशन में चला जाता है जब वो मोटा होता है। तो डिप्रेशन में कैसे जाता है, क्योंकि ज्यादातर लोग उसको चिढ़ाते हैं, जैसे बाल नहीं होते तो कैसे हम चिढ़ाते हैं भाई टकलू टकलू ऐसे, राइट। तो वैसे जो मोटे होते हैं उनको भी चिढ़ाते हैं भाई जाड़ियो आयो, मतलब ये मोटा आया, राइट। तो उसके कारण वो उसका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। कोई चीज जब करनी होती है या कोई इनिशिएटिव लेना होता है तो वो घबराते हैं कि मैं मोटा हूँ, लोग मुझे ऐसा ना बोले यार, मेरी मजाक ना उड़ा दे। तो वैसे मानसिक उनको दिक्कत होती है। और सामाजिक, जैसे आज सबसे बड़ी दिक्कत देखना, जिम में ज्यादातर जो लड़के लड़की आपको दिखेंगे, या तो ज्यादातर जो कोशिश कर रहे हैं ना मुझे वेट कम करना है, और उसको हम पूछते हैं ना क्यों करना है, अरे यार शादी करनी है। और शादी में हम लड़की को देखने जाते हैं तो लड़के को देखने जाते हैं तो एक ही रीजन आता है, भाई लड़का मोटा है या तो लड़की मोटी है, तो शादी नहीं हो पाती है। तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या। और वो होता है ना, मान लो एक लड़की है, अब उसका वेट ज्यादा है, अब उसको कोई लड़का देखने आया, मना कर दिया, और रीजन क्या, तो रीजन ये आता है भाई लड़की है वो मोटी है। तो कितना मेंटली इफेक्ट पड़ता है वो लड़की के, मेंटली इफेक्ट कितना पड़ता होगा कि यार मैं मोटी उसके कारण मुझे रिजेक्ट कर दिया, राइट। तो ये अभी तक ये सारी समस्याएं मोटापे के कारण आ रही है, राइट। आगे बढ़ते हैं। देखिए कुछ फैक्ट्स एंड फिगर है कि मोटापे के कारण कैंसर होने की संभावना है, ये सारे न्यूज़पेपर में आया हुआ है। हाई सोसाइटी के बच्चों में तेजी से बढ़ रहा है मोटापा। हेलो भाई, अभी तक तो हम बात कर रहे थे भाई पुरुष है महिला है उनका वेट बढ़ रहा है। ये सुन के आपको ताजुब होगा कि बच्चों में वेट बढ़ रहा है। आप देखना बच्चे अभी ऐसे मोटे हो रहे हैं क्योंकि बच्चे आज क्या खाते हैं, बच्चों को चाहिए मैगी, बच्चों को चाहिए पास्ता, बच्चों को चाहिए बर्गर। तो ये चीजें अब आम हो गया है बच्चों का खाना, राइट। और पहले के जो बच्चे होते, जैसे हम छोटे थे, तो हमें अगर हमारे मम्मी पापा या दादा दादी ऐसा बोलते थे ना कि बेटा ये ले आ, तो हम दौड़ के जाते थे, वो ग्लास ले आते, पानी का ग्लास भर के देते थे। फिर कुछ और कोई भी काम होता था तो हम भाग के जाते थे। लेकिन आज आप एक चीज नोटिस करना, बच्चे इतने आलसी हो गए हैं कि बच्चे को जब ऐसा बोला जाता है ना कि बेटा पानी का ग्लास भर देना, तो बच्चे उठते नहीं बेड पर से। और उसमें उसकी ऐसा नहीं है कि वो आलसी हो गए, समझो, वो उनकी भी बेचारे की मजबूरी है, शरीर में वो एनर्जी लेवल ही नहीं रहा, मोटापा बढ़ गया है, राइट। और दो तीन बार उनको बोलते हैं ना पानी का ग्लास ले आ, वो लेने नहीं जाते। और जब फिर हम लेने जाते हैं ना हमारा पानी का ग्लास, तो वो पीछे से चिल्लाते हैं कि पापा गए हो तो मेरा भी एक ले आना।
तो उनको खुद को भी पानी पीना होता है ना, तो भी वो हमें बोलते हैं पानी ले आना, वो खुद नहीं जाते। बोलो इतने वो हो गए बच्चे। और इसमें हम लोगों की ही गलती है जो बच्चे मोटे हो रहे हैं उसमें, क्योंकि हमारे समाज की मेंटालिटी क्या है पता है, कि बच्चा अगर पतला है ना तो लोग ऐसा समझते हैं यार आप कुछ खिलाते पिलाते नहीं यार, आपका बच्चा इतना कमजोर हो गया है। अरे मेरे भाई, बच्चा अगर पतला है उसका मतलब ये नहीं है कि वो हेल्दी नहीं है। ऊपर से बच्चा अगर पतला है ना तो वो हेल्दी है। अगर आपने बर्गर बर्गर खिला खिला के उसको अगर मोटा बना दिया है ना तो वो सबसे ज्यादा अनहेल्दी है। तो ये चीज भी हम लोगों को समझ, क्योंकि देखो कोई भी मेहमान आएंगे ना तो सीधा देखेंगे, अरे यार तुम तो इसको कुछ खिलाती ही नहीं हो, बच्चा कितना कमजोर हो गया है। तो ये मेंटालिटी को भी हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा आने वाले समय में, राइट। तो बहुत सारे नुकसान तो है। अब देखो weight loss तो करना ही है, क्योंकि इतने सारे नुकसान है, तो आपको सिर्फ दो ही चीजें सोचनी है। अगर सीरियसली weight loss हम करना चाहते हैं या तो किसी का करवाना चाहते हैं, तो हमें ये दो सवाल के जवाब ढूंढने हैं। सबसे पहला सवाल कि पहले तो ये ढूंढना है वजन बढ़ा कैसे, क्योंकि जब तक हमें ये नहीं पता चलेगा कि मेरा वेट बढ़ा कैसे, तब तक आप उसको कम नहीं कर सकते। और अगर आपको ये समझ में आ गया कि भाई ये रीजन है जिसके कारण मेरा वेट बढ़ा है, फिर उसके तरीके हमें ढूंढने हैं कि भाई कैसे कम होगा, वो सब कुछ मैं अभी यहाँ पर कवर करने वाला हूँ। जरा ध्यान से देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है अब आने वाले दस मिनट है वो। तो अगर आप अभी जैसे मोबाइल में अगर इंस्टाग्राम पर चले गए हो शायद कि साहब आ तो બધું સાંભળેલું છે, मतलब ये तो सब सुना हुआ है सर, कुछ नया हो तो दिखाओ। तो बहुत सारे लोग जैसे होते हैं ना कि इंस्टाग्राम पर अभी चले गए होंगे, या बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पे, फेसबुक पर चले गए होंगे, तो मैं सबको वापस बुलाना चाहूंगा, भाई आ जाओ यहाँ पर। अभी आने वाली दस मिनट जो आपका जीवन बदल सकती है। ऐसा नहीं कि आप मोटे हो तो आपका पतला होना, ऐसी बात नहीं कर रहा हूं। अगर आपने ये आने वाले दस मिनट समझ ली ना, तो आप किसी को भी पतला कर पाओगे। ये पावर्स आपको मिलने वाली है, राइट। तो फोकस कीजिएगा कि वजन बढ़ा कैसे। तो वजन एक ही चीज से बढ़ा है, वो है आपकी कमजोर पाचन शक्ति। और ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ये हमारे आयुर्वेदा में कहा गया है। अगर हम किसी को भी पूछते हैं ना जो जिसका वेट ज्यादा है कि भाई तेरा वजन बढ़ा क्यों, तो वो आपको रीजन क्या देगा पता है? यार मैं तो खाना बहुत खाता हूँ, मैं सोता बहुत हूँ, मेरी ये दिक्कत है, मेरी वो दिक्कत है, इसके कारण मेरा वेट बढ़ा। पर आपको सुन के ताजुब होगा कि वो सब तो रीजन ही नहीं है।
असली रीजन एक ही है जो आयुर्वेदा में लिखा है, वो है आपकी कमजोर पाचन शक्ति। अगर आपकी पाचन शक्ति ही कमजोर हो गई है तो आपका वेट बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब पाचन शक्ति क्या होती है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आज के सेशन की, बहुत ध्यान से समझना। देखिए, हम जो खाना खाते हैं ना, जैसे मान लो आज अभी सब खाना खाकर ही बैठे हो गए, कोई सब्जी रोटी खाकर बैठा होगा, किसी ने खिचड़ी खाई होगी, किसी ने पोहा खाया होगा, किसी ने भजिया खाया होगा, सबने अलग अलग चीजें खाकर यहाँ पर बैठे हैं, राइट। अब जो भी अभी आप खाना खाकर बैठे हो, जैसे ही अंदर गया तो सबसे पहले एज पर आयुर्वेदा वो जो खाना अंदर गया सबसे पहले वो रस बनता है, सबसे पहले वो रस बनता है, फिर रक्त बनता है, फिर मांस बनता है, फिर मेद बनता है, फिर उसमें से मज्जा बनता है, अस्थि एंड लास्ट में वीर्य यानी कि शुक्र बनता है। ये सात धातु की साइकिल होती है, हर एक के बॉडी में यही साइकिल होती है, जिसको हम डाइजेशन ट्रैक बोलते हैं, राइट। फिर से एक बार रिपीट करूंगा, जो भी हम खाना खाते हैं जैसे ही वो शरीर में जाता है सबसे पहले रस बनता है, फिर रक्त बनता है, फिर उसमें से मांस, मेद, मज्जा, अस्थि और लास्ट में शुक्र बनता है। ये सात धातु की साइकिल रहती है, राइट। जैसे यहाँ पर मैडम ऐसा लिख रहे हैं कि थायराइड की वजह से भी weight gain होता है, वो भी अभी आगे आएगा कि weight gain होने के रीजन क्या है। जैसे हमारी पाचन शक्ति है वो कमजोर कैसे होती है उसका भी अभी आगे आएगा, राइट। तो ये साइकिल होती है, सबके शरीर में यही साइकिल चलती है। अब आपने ऐसा सुना होगा कि वो पर्सन है वो 25 रोटी खाता है फिर भी उसका वेट नहीं बढ़ता, और मेरा एक दोस्त है सिर्फ दो ही रोटी खाता है फिर भी उसका वजन बढ़ जाता है। सुना है ऐसा कभी आपने? सुना है तो यस टाइप करना कि वो तो यार बहुत कम खाना खाता है फिर भी उसका वेट बढ़ जाता है, और वो तो 25-30 रोटियां खा जाता है फिर भी उसका वेट नहीं बढ़ता। तो उसका कारण क्या? अगर सिर्फ खाने से ही वेट बढ़ता और अगर ज्यादा खाने से ही वेट बढ़ता समझो, तो 25 रोटी वाले का तो वेट बढ़ना चाहिए था और दो रोटी वाले का तो वेट कम होना चाहिए था। पर फिर भी ऐसा क्यों हो रहा है कि 25 रोटी वाले का नहीं बढ़ रहा और दो रोटी वाले का बढ़ रहा है? फ्रेंड्स, ऐसा इसलिए हो रहा है कि जो 25 रोटी खा रहा है वो जब खाना खा लेता है तो उसमें से प्रॉपर रस बनता है, प्रॉपर रक्त बनता है, प्रॉपर मांस बनता है, प्रॉपर मेद बनता है। लेकिन जो दो रोटी खा रहा है और उसका वजन बढ़ जाता है, उसके साथ चक्कर ये है कि वो जब भी खाना खाता है तो उसमें से रस प्रॉपर नहीं बनता, उसमें से रक्त प्रॉपर नहीं बनता, मांस प्रॉपर नहीं बनता, सीधा मेद बनता है।
जैसे उसने खाना खाया तो रस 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 रक्त मांस प्रॉपर नहीं बनता, सीधा ही मेद बनने लगता है। इसीलिए ऐसा होता है कि वो दो रोटी भी खाता है तो सीधा मेद बना। इसका मतलब यह है कि उसकी पाचन शक्ति कमजोर हो गई है। और अगर हमारी पाचन शक्ति कंप्लीट है, मेटाबॉलिज्म परफेक्ट है, तो आप ज्यादा खाना खाओगे तो भी वो मोटापे में कन्वर्ट नहीं होता, वो मेद में कन्वर्ट नहीं होता, क्योंकि आपकी सिस्टम प्रॉपर है। तो आयुर्वेदा क्या कहता है कि अगर आप आपकी पाचन शक्ति रिपेयर कर लो तो आप फिर से आपका वेट भी कम हो सकता है और आप फिर से आपका सब कुछ हेल्दी हो जाएगा, राइट। अब पाचन शक्ति कमजोर क्यों होती है वो तो पहले समझना पड़ेगा ना, क्योंकि देखो हम बचपन से मोटे नहीं थे। अगर मान लो किसी का वेट ज्यादा हो गया है, अगर कोई डेढ़ सौ किलो का हो गया है समझो, तो वो डायरेक्ट डेढ़ सौ किलो का नहीं हुआ है, पहले वो साठ का ही था, फिर सत्तर का हुआ, फिर अस्सी का, नब्बे का, सौ का, वैसे करके वो डेढ़ सौ तक पहुंचा है, राइट। उसने भी मेहनत की है डेढ़ सौ पहुंचाने में, राइट। तो ये उसके साथ क्यों हुआ है? क्योंकि उसकी पाचन शक्ति कमजोर हुई है। और पाचन शक्ति कमजोर कैसे हुई है उसको समझते हैं। उसके बहुत सारे रीजन है, जैसे कि गति रहित जीवन, जीवन पर कोई कंट्रोल नहीं है, कब खाना कब सोना कोई फिक्स नहीं टाइमिंग, राइट। फिर अनियमित भोजन जैसे आया ये, जैसे हम खाना खाकर कहीं पे गए, वहां पर सब लोग मिलकर गुलाब जामुन खा रहे और हमें भी ऐसा बोला कि आप भी खाओ, तो हम लोगों का कैसा है लाइन है भाई बेब आपने आली पाड़ी है। तो ये अनियमित जो भोजन है वो सबसे बड़ा रीजन होता है कि उसका टाइमिंग फिक्स नहीं है। जैसे मैं बात करूं जहां पर मैं रहता हूं वहां पर अभी एक नया नया फूड कोर्ट बना है। अब वो फूड कोर्ट में रात को आप दो बजे भी जाओ तो भी आपको टेबल नहीं मिलेगा। सोच के देखो, रात को दो बजे हम वो फूड कोर्ट में जाते हैं तो भी टेबल नहीं मिलता। अब रात को दो बजे वहां पर लोग खाना खाने के लिए आ रहे हैं। आयुर्वेदा में साफ साफ ऐसा लिखा है, सूर्य ढलने से पहले खा लेना है। अब रात को दो बजे आप खाना भी क्या खा रहे हो? मंचूरियन, नूडल्स, मस्काबन, ये सब रात को दो बजे हम खाते हैं। अब जरा सोच के देखो क्या होगा। हम खुद ही हमारे शरीर के साथ जुल्म कर रहे हैं। और इसीलिए मैं बोल रहा हूं आने वाले समय का ये सबसे बड़ा मार्केट होना, होने वाला है weight loss industry, weight management industry आने वाले समय में सबसे बड़ा मार्केट होने वाला है। क्योंकि आप एक, एक काम करना, रात को जो दो बजे खाना खा रहे हैं ना, उसको जाकर एक सलाह देना कि भाई आप रात को दो बजे खाना मत खाओ, ये आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं है। वो क्या बोलेगा आपको?
भाई तुम तुम्हारा करो ना, हैं, तू तारू करने, यही बोलेगा, मानेंगे? कोई नहीं मानेगा। तो आने वाले समय में सबको Beautilook लेना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा, और कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा, क्योंकि किसी को अभी मतलब, अ, रूल रेगुलेशन में आना ही नहीं है, राइट। तो अनियमित भोजन से पा-, पाचन शक्ति हमारी कमजोर होती है। फिर जंक फूड आज बहुत कॉमन हो गया है। यस, पहले के ज़माने में हम, अ, जो हमारे जो बाजरी है उसके जो है ना कि बाजरा रोटला ने वो तो આપણે खाता। अभी के जो जनरेशन है, राइट, अभी के जो बच्चे हैं, आप उनको ऐसा बोलो कि આજે બાજરાનો રોટલો અને ઓળો બનાવ્યો છે, खाएंगे वो? मतलब मैं जो भी बोल रहा हूं उसमें से एक भी चीज गलत हो तो बताओ। हम लोग हेल्दी रहते थे, हम लोग हेल्दी हैं, उसका रीजन है हम लोगों ने खाना भी वैसा खाया था। लेकिन आज की जो जनरेशन है वो तो ये सब खाने वाली नहीं है, उनको चाहिए पिज्जा ये सब, राइट। तो आने वाले समय में आप सोच के देखो कितना बड़ा मार्केट होने वाला है, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, और रीजन क्या है? अनियमित नींद। अब देखिए पहले कैसा होता था, रात को नौ बजे ना तो सब लाइट्स बंद हो जाती थी, मोहल्ले में सारा वो सुन्न पड़ जाता था और किसी के पास कोई काम ही नहीं था यार सोने के अलावा कि भाई सो जाओ अब क्या करेंगे, क्योंकि मोबाइल भी नहीं था। आज सब कुछ उल्टा हो गया है। आज समझो रात को नौ बजे तो लोगों का दिन शुरू होता है, ग्यारह बारह बजे तो लोग ये सोचते हैं कहाँ जाए घूमने। रात को दस ग्यारह बारह बजे लोग घूमने निकलते हैं और बाय चांस अगर बाहर नहीं निकले तो रात को ग्यारह बारह बजे आज के जो यंगस्टर है वो ये सोचते हैं भाई किसको मैसेज करूं, किसके साथ चैटिंग करूं। वो लोगों को हाय लिखते हैं, हेलो लिखते हैं, अगर किसी का गलती से रिप्लाई आ गया तो तीन चार बज जाते हैं। अब हम जाकर उनको अगर समझाए कि भाई तुम सुबह रात को जल्दी सो और सुबह जल्दी उठो, ये तुम्हारे सेहत के लिए अच्छा है, कितने लोग मानेंगे? मानेगा कोई? अगर नहीं मानोगे ना तो फिर आने वाले समय में Beautilook ही बचाएगी, कोई और ऑप्शन ही नहीं है, राइट। तो अनियमित नींद ये सबसे बड़ा रीजन है जिससे हमारी पाचन शक्ति कमजोर होती है। अब जैसे देखो कुदरत ने बनाया भी कैसा है कि अगर आपकी उम्र, अ, पंद्रह से लेकर तीस साल तक की है तो आप कितना भी खाना खा लोगे ना, आप रात को तीन चार बजे भी खाना खा लोगे ना, तो भी आपकी बॉडी है ना वो सब कुछ एडजस्ट कर लेगी, ये उम्र ऐसी होती है। लेकिन जो पंद्रह से लेकर तीस साल की उम्र में जो कंट्रोल में नहीं रहते ना, जो अपने बॉडी के साथ जुल्म करते हैं ना, वो तीस के बाद उसका रंग दिखाना शुरू करती है शरीर।
देखना आज तीस साल की उम्र के बाद देखना ज्यादातर लोगों को एसिडिटी की समस्या हो जाती है, गैस की समस्या हो जाती है, वो खाना हजम नहीं कर पाते, ऐसी समस्या हो जाती है। तो ये सब आधुनिक जीवन शैली के कारण ये सब हो रहा है। फिर बहुत बार प्रेगनेंसी के बाद भी पाचन शक्ति वो कमजोर होना होने की शिकायत रहती है। तभी आप देखना प्रेगनेंसी के बाद weight gain होने के चांसेस सबसे ज्यादा रहते हैं, राइट। फिर बहुत सारे लोगों को एलोपैथिक दवाई की साइड इफेक्ट रहती है, जैसे अभी मैडम ने बताया था कि थायराइड, थायराइड भी वन ऑफ द रीजन है, क्योंकि थायराइड की जो हम दवाई लेते हैं उसका साइड इफेक्ट ऐसा रहता है, उसमें भी वेट है वो बढ़ता है। Thyroid one of the reason भी है, थायराइड के कारण भी weight gain होना आम है, राइट। तो ये सारी चीजें हैं जिसके कारण हमारी पाचन शक्ति कमजोर हो जाती है और जिसके कारण आने वाले समय में ये सब समस्याएं होती हैं। भाई मैं जो बता रहा हूँ वो बाउंस तो नहीं हो रहा है ना? ऐसा तो नहीं है ना सर? सू पका हो है, पका रहे सर तो। और इसमें झूम में क्या है, अकेले अकेले हम बोलते ही रहते हैं, अब पता भी नहीं चलता ना सामने कोई सुन रहा है कि नहीं सुन रहा है। कभी कभी तो ऐसा भी लगता है <laughs> कि हमें सुनने वाला भी कोई है कि नहीं। <laughs> तो ये काम की चीज बहुत है। देखो अगर ये जो मीटिंग जो अभी मैं आपको दे रहा हूँ, अगर आप चाहो ना तो ये मीटिंग में मास्टरी लेकर आप करोड़ों रुपए छाप सकते हो, बिलीव मी। अगर आप ये सब समझ गए, सीख गए ना, तो आप करोड़ों रुपए छाप सकते हो। और मैं तो बोलता हूं ये करोड़ों रुपए को भी साइड पर रख दो, आप किसी को, किसी का वेट कम करोगे ना तो उसकी जो दुआ मिलेगी ना आपको लाइफ टाइम, वो उस करोड़ों रुपए से भी ज्यादा है, वो उस करोड़ों रुपए से भी ज्यादा है, राइट। तो इसीलिए ये मीटिंग को हमें सीरियसली लेना बहुत जरूरी है। तो पाचन शक्ति कमजोर होने के ये सारे रीजन है। देखिए ज्यादातर पुरुषों में यहाँ पर वेट दिखता है, मतलब देखना जितने भी पुरुष हो गए ना तो उसका पेट ऐसे बाहर दिखेगा। बहुत बार ऐसा पेट हो जाता है, पेट ऐसा हो जाता है कि उनको चाय का कप रखने के लिए टेबल की जरूरत नहीं रहती, पेट ऊपर, पेट के ऊपर रख देना कप तो भी रह जाता है, इतना पेट बढ़ जाता है। <laughs> तो ऐसा भी देखा गया है। और महिलाओं का जो वेट है वो ज्यादातर यहाँ पर बढ़ता है, राइट। अब तो हमें पहला क्वेश्चन है उसका आंसर मिल गया है कि हमारी आ, हमारा वेट बढ़ा कैसे। हमारा वेट बढ़ा उसका एक ही रीजन है कि हमारी पाचन शक्ति हम लोगों ने कमजोर कर दी है। अब घटेगा कैसे, तो आगे बढ़ते हैं। देखिए दो रास्ते हैं घटाने के। पहला रास्ता है काम चलाओ, मतलब टेम्पररी सॉल्यूशन, और दूसरा है परमानेंट सॉल्यूशन। सबसे पहले मैं टेम्पररी सॉल्यूशन के बारे में आपको बताऊंगा।
देखिए टेम्परेरी सॉल्यूशन क्या है, जैसे किसी का वेट अगर बढ़ रहा है तो वो सबसे पहले क्या करेगा बताए? जब वो डिसाइड करेगा ना कि मुझे मेरा वेट कम करना है, तो उसके दिमाग में सबसे पहली चीज ये आती है, चलो मैं खाना ही बंद कर देता हूँ खाना। तो डाइटिंग करना शुरू कर देते हैं कि भाई एक टाइम का खाना स्किप कर दिया, ये सब वो चालू कर देते हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अगर आप खाना स्किप करना शुरू करते हो, ब्रेकफास्ट स्किप करते हो, तो वो तो सबसे खराब है हमारी सेहत, सेहत के लिए। ये साइंटिफिकली ये सब प्रूव हुआ है। फिर बहुत सारे लोग हैं जो घरेलू नुस्खे ट्राई करते हैं, और आजकल तो आदत ऐसी हो गई है, देखो सब इंस्टाग्राम के ऊपर है। अब इंस्टाग्राम के ऊपर जैसे ही तीन चार रील हम स्क्रॉल करते हैं ना, तो एक तो आ ही जाता है कि अगर आपको आपका वेट कम करना है तो आप नींबू पानी लीजिए, उसमें जीरा डालिए, उसको गर्म कीजिए और उसको पीजिए, तो आपका वेट कम होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, वो चालू करते हैं कि चलो एक आध हफ्ता दस दिन वो करते करके देखते हैं। फिर जैसे ही दस दिन वो किया, फिर दूसरा एक आ जाता है कि अगर आप ऐसा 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 करोगे तो आपका वेट कम हो जाएगा, तो हम फिर से वो करना शुरू कर देते हैं। तो बहुत सारे लोग घरेलू नुस्खे के ऊपर रहते हैं कि भाई इससे मेरा वेट कम हो जाएगा। फिर योग से वेट कम लोग करने की सोचते हैं, डाइट, फिर दौड़ने जाना, जिम में जाना, ये सारे तरीके हैं। और मैं तो देखो ऐसा मानता हूं कि ये सारे रास्ते हैं ना, ये सारे रास्तों से वेट कम होता है, मैं ऐसा मानता हूं। और अगर आपका भी वेट कम ये सारे रास्तों से होता है ना, तो वो आपके लिए अच्छा ही है, आप करो उसको। लेकिन अगर आप इनमें से कोई भी रास्ते से weight loss कर रहे हैं ना, तो उसको आप लाइफ टाइम करना। मान लो आपने खाना बंद करके weight loss किया है ना, तो लाइफ टाइम खाने में कंट्रोल रखना, क्योंकि जिस दिन आपने खाना खाया ना, फिर से वेट बढ़ेगा। अगर आपने जिम कर कर weight loss किया है तो लाइफ टाइम उसको करना, क्योंकि जिस दिन आपने जिम छोड़ा ना दोस्त, डबल वेट बढ़ेगा और आपको ऐसे ही लोग दिखेंगे। तो ये सारे तरीके हैं ही, लेकिन इसमें आपको वो लाइफ टाइम करना पड़ेगा, तभी वो पॉसिबल है। इन शॉर्ट हम करते क्या है, देखो ये सामने आपको एक तस्वीर दिख रही है, जो एक पेड़ है, तो हम क्या करते हैं, देखिए बाजू में रूट है, हम क्या करते हैं लाइफ टाइम पेड़ के ऊपर ऊपर काम करते हैं, रूट पे हम काम ही नहीं करते। जो रूट को से उसके ऊपर तो काम ही नहीं करते हैं। जैसे मान लो मेरा घर है, आ, और मेरी अभी जैसे शादी हुई है, राइट। अब मेरी वाइफ है, वो रोज सुबह घर साफ करती है, तो हमारे घर के बाहर एक पेड़ लगा हुआ है। अब पेड़ ऐसा है ना, रोज इतने पत्ते खड़ते हैं ना, इतने पत्ते वो गिरते हैं ना, तो मेरी वाइफ परेशान हो जाती है। रोज जब सुबह वो कचरा लगाती है ना, तब पीछे से एक बार तो बोलती है मुझे कि यार इसका कुछ करो ना, ये कितनी मेहनत करनी पड़ती है रोज, राइट। अब मान लो एक दिन मेरा भी दिमाग गया कि रोज ये कहाँ ये वाइफ की कचकच सुने यार, एक काम करता हूँ, ये पेड़ है उसकी डालियां काट देता हूँ, राइट। अब मैंने पेड़ की सारी डालियां काट दी।
दो तीन महीने शांति हो गई, लेकिन दो तीन महीने बाद फिर से नई डाली आई और फिर से पत्ते गिरना शुरू हुए। तो क्या हुआ, समस्या तो खड़ी की खड़ी रही। अब मान लो मेरा वेट बढ़ गया है, मैं तीन महीने जिम में चला गया, वेट कम भी हुआ, पर फिर से जैसे ही जिम बंद किया फिर से वेट बढ़ गया, तो समस्या तो खड़ी रह गई, राइट। तो हमें अगर परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए, अगर मुझे परमानेंटली मेरी वाइफ को ये कहना हो कि बस बस अब परमानेंट इलाज हो गया है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे उस पेड़ को जमीन में से ही निकाल देना पड़ेगा, उसके रूट है उसको ही निकाल देना पड़ेगा, तो मेरी जो समस्या उसका समाधान मिल सकता है। ठीक वैसे ही अगर मुझे weight loss करना है परमानेंट, तो मुझे कोई परमानेंट सॉल्यूशन पे आना पड़ेगा। और हम सब लोग ये जानते हैं कि जो स्थायी समाधान है उसके रास्ते अगर मैं बात करूं तो परमानेंट weight loss आप तभी कर पाओगे जब आपकी पाचन शक्ति है उसको आप ठीक कर दो। ये परमानेंट सॉल्यूशन है कि हम अगर हमारी पाचन शक्ति कैसे भी करके अगर ठीक कर ले तो हमें परमानेंट सॉल्यूशन मिल सकता है। और दूसरी चीज, जो अभी हमारा वेट बढ़ गया है, अभी जो चर्बी हमारे शरीर में जमा हो गई है, उसको हमें कुछ भी करके पिघालना पड़ेगा। अगर ये दो चीजों पे हमने काम कर लिया तो हमें परमानेंट weight loss हमारा हो सकता है, राइट। तो उसके लिए हम लोगों के पास एक बहुत ही जबरदस्त फॉर्मूला है, बहुत जबरदस्त किट है। आज तक हम लोग तकरीबन एक लाख जितनी ये प्रोडक्ट है वो बेच चुके हैं मार्केट में, और 70 टू 80 परसेंटेज केस में हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिले। और अगर आप देखना चाहते हो इसके रिजल्ट, तो आप यूट्यूब चैनल पर जाकर, teamex की यूट्यूब चैनल पर जाकर अगर teamex Beautilook रिजल्ट ऐसा टाइप करोगे तो आपको ऐसे हजारों वीडियो दिखेंगे जिन्होंने सही में weight loss किया है, राइट। तो इसमें तीन चीजें आती है, जैसे ये हमारी weight loss की किट आती है Beautilook वन टू थ्री, फिर एक हर्बल टी आती है। जैसे हम अगर दूध वाली चाय पीते हैं तो हम ऐसा कहते हैं कि उसको अगर आप स्किप कर पाओ और उसकी जगह पर अगर आप हर्बल टी लेते हो तो वो आपको सपोर्ट करेगा weight loss में। एंड सी एम डी ड्रॉप, ये भी एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है जो आपके पानी को अल्कलाइन करती है, जिसमें न्यूट्रिशंस, जिसमें जो मिनरल्स होते हैं वो भी डाले हुए पानी में जो हमें मिलने चाहिए, राइट। तो ये सभी तीन चीज़ों का कॉम्बो हम लोगों को यहाँ पर, जिसकी प्राइस होती है चार हज़ार तीन सौ सत्तानवे रुपये, मतलब four three nine seven rupees इसकी एम आर पी है। पर अगर आपको इसमें अगर डिस्काउंट रेट पर अगर चाहिए तो जैसे आप अगर नए हो यहाँ पर अभी, तो आपको यहाँ पर जिसने भी इनवाइट किया है आप उसका संपर्क करके आप ये ले सकते हो। अब ये प्रोडक्ट है वो काम कैसे करता है, जैसे Beautilook वन जिसमें सिक्सटी टैबलेट है, इसको लेना कैसे है, आप जैसे ही सुबह उठते हो तो आपको खाली पेट इसमें से दो गोली ले लेनी है। और जब आप वो दो गोली ले लेते हो उसके बाद आधे पौने घंटे आपको कुछ भी खाना नहीं है। और अगर ये आधे पौने घंटे अगर पॉसिबल हो तो आप वॉकिंग कीजिए, तो ये सबसे बेस्ट रहता है। और ये पहली जो टैबलेट है उसका काम ही है कि हमारा मेटाबॉलिज्म है उसको इम्प्रूव करना है। तो पहली टैबलेट में इंग्रेडिएंट्स ऐसे डाले जिससे हमारा मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होता है। सेकंड जो टैबलेट है Beautilook टू, ये हमारी अभी की जो चर्बी है उसको काटने में आ, मददगार रहती है। अब शाम को पाँच बजे ये ऐसा टाइम होता है तब हमें सबसे ज्यादा भूख लगती है। देखना आप कहीं पे भी ऑफिस पे हो गए या घर पर हो गए, ऑफिस पर ज्यादातर देखना पाँच बजे भूख लगती है तो लोग वड़ा पाव ये सब खा लेते हैं, राइट। तो ये सबसे बड़ा रीजन होता है weight gain होने का। तो Beautilook टू ये जब भी आपको ज्यादा भूख लगती हो पाँच बजे खाली पेट ये दो टैबलेट ले लेनी है। और थर्ड है Beautilook थ्री जो आपको रात को सोने से पहले लेनी है और इसका काम है डिटॉक्सिफिकेशन करना है। अब जो भी चर्बी हमारे बॉडी में कटी है, जो दो नंबर की टैबलेट लेते हैं उससे चर्बी कट होती है और तीन नंबर की टैबलेट से वो डिटॉक्सीफाई होती है। एक चीज ध्यान रखनी है कि हमें जब हम ये कोर्स करते हैं तब हमें पानी सबसे ज्यादा पीना है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया डिटॉक्सिफिकेशन जितना ज्यादा और अच्छा होगा उतना जल्दी हमारा weight loss होता है। तो पानी सबसे ज्यादा पीना है, चार से पाँच लीटर पानी जरूर पिए। और ये टैबलेट जब आप लेते हो उसको गर्म पानी के साथ अगर आप लेते हो तो सबसे बढ़िया रहता है। और Beautilook की आपकी जो किट आती है उसमें आपको एक मैनुअल भी मिलता है कि ये प्रोडक्ट है क्या और इसको कैसे यूज करना है। तो इसमें एक चीज मैंने ऐड भी करवाई है कि जौ जौ वाला जो पानी है उसके साथ अगर इस प्रोडक्ट को लिया जाए तो प्रोडक्ट का रिजल्ट है वो डबल हो जाएगा। जौ मतलब आप सब लोग जानते ही होंगे जौ क्या होता है, राइट। आपको क्या करना है, तीन से चार मुट्ठी जौ, मतलब चपट चपटी बोलते हैं ना उसको, इतने जौ आपको रात को ग्लास में डालकर पानी डालकर भिगो देना है। और सुबह, और वो जो पानी है वो पानी पूरे दिन आपको यूज करना है। जब भी आप इस टैबलेट को लेते हो तब उसके साथ वही पानी पीना है, तो उससे ये टैबलेट की ताकत है वो डबल हो जाएगी, राइट। अगर आप जैसे सर यहाँ पर लिख रहे हैं विजय भाई कि वो जौ का रोटी बना के खाते हैं तो वो सबसे बेस्ट रहता है, अ, क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा फाइबर होता है जौ में, और फाइबर हमारी weight loss में बहुत अहम भूमिका निभाता है, राइट। बहुत सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि सर मैंने एक महीने टैबलेट ली पर मुझे इतना फर्क नहीं पड़ा, मैंने डेढ़ महीने दो महीने टैबलेट ली फर्क नहीं पड़ा। तो बहुत बार ऐसे मैंने केसेस देखे हैं कि देखो हम लोगों ने जो हमारा ये शरीर है ना उसको जमाने में।
ये जो चर्बी है उसको जमाने में सालों मेहनत की है, ये सालों की मेहनत है जो आपकी चर्बी जमी है। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी जो ये फैट, जो चर्बी है वो जल्दी टूट जाते हैं उसके लेयर, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके ये लेयर टूटने में बहुत टाइम लगता है। तो किसी को रिजल्ट जल्दी मिलता है, किसी को रिजल्ट कम मिलता है, वो तासीर के ऊपर रहता है, बट रिजल्ट मिलता है। हमें पैशंस रखना पड़ता है, क्योंकि जो चीज आपने सालों तक मेहनत करके उसको जमाया है और हम फिर ऐसी एक्सपेक्टेशन रखते हैं भाई मेरे पहले ही महीने मेरा वेट कम क्यों नहीं हुआ, दूसरे महीने मेरा वेट कम क्यों नहीं हुआ, तो उसमें टाइम लगता है, क्योंकि ये आयुर्वेदिक है, ये आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है, इसलिए कोई भी आयुर्वेदा प्रोडक्ट है उसको इफेक्ट होने में टाइम लगता है, टाइम थोड़ा देना पड़ता है। बस एक ट्रस्ट रखना है, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ हमें काम करना है, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ हमें ये टैबलेट को लेना है कि मेरा weight loss होगा ही होगा, तो जरूर से आपका weight loss होगा। क्योंकि देखिए मैं ये चीज आपको इतने कॉन्फिडेंस से क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास हजारों लोगों के रिजल्ट है जिनका हुआ है, तो अगर इन सबका हुआ है तो हमारा क्यों नहीं हो सकता, राइट। तो ऐसा ये फॉर्मुलेशन पूरा काम करता है। अब ये आयुर्वेदिक है, इसकी कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर, अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है तो आपको एक चीज समझनी है, पानी ज्यादा पीना है। अगर पानी कम पियोगे तो भी इसका इफेक्ट भी weight loss में वो आता है। इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका ये कोर्स चालू है या तो आपने किसी को ये प्रोडक्ट दिया है, पानी ज्यादा से ज्यादा उनको पिलाए। अ, जैसे यहाँ पर बहुत सारे लोग क्वेश्चन भी कर रहे हैं कि भाई मेरा इतने महीने में इतना ही कम हुआ है, तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, देखिए ऐसे भी लोग हैं जिनका एक एक महीने में बीस-बीस किलो भी कम हुआ है, और ऐसे भी लोग हैं जिनको मतलब पाँच किलो कम करने में भी टाइम लगा है, राइट। तो वो एब्सोल्युटली उसके ऊपर है कि भाई आपकी तासीर क्या है। लेकिन देखो प्रोडक्ट काम करेगा, आपको आपकी बॉडी की साइकिल सिस्टम को भी समझना पड़ेगा, राइट। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमने ये टैबलेट ले ली तो हमारा काम हो जाएगा, थोड़ा हमें भी समझना है कि ये कैसे वर्क करता है और हमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए बहुत बार ऐसा भी होता है कि टैबलेट, जैसे टैबलेट है उसकी एक कैपेसिटी है, राइट। अब बहुत सारे लोग हैं जो, अ, Beautilook का कोर्स भी करते हैं और उसके ऊपर ऐसा लिखा है भाई no diet no exercise, right. तो लोग ऊपर से ज्यादा खाना शुरू करते हैं कि भाई इसमें तो नो डाइट है तो खाओ, राइट। बट ऐसा नहीं है। देखिए गोली की एक लिमिटेशन होती है, हम जो खाना खाते हैं तो, अ, वो कहीं ना कहीं वो भी लोड पड़ता है, राइट। तो जब भी ये कोर्स आपका चालू है, आपको जिसने भी, अ, जितने भी लोग, अ, आपको जिसने भी ये कोर्स दिया है तो आप उसके बाद पास बैठ के एक बार समझे कि ये जो प्रोडक्ट है ये कैसे काम करता है और हमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ताली दो हाथ से बजती है। देखो हेल्थ है उसको सही करनी है तो हम लोगों को भी थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, राइट। और हम लोगों का देखिए अल्टीमेट हम लोगों का पर्पस यही है कि मैक्सिमम लोगों का हम weight loss करवाए, राइट, मैक्सिमम लोगों को इसका रिजल्ट मिले। तो इसके लिए एक सिस्टम होता है, वो सिस्टम को भी फॉलो करवाना बहुत ज़रूरी है, राइट। आगे बढ़ते हैं, राइट। तो ये पूरा प्रेजेंटेशन था, राइट। फिर बहुत बार ऐसा भी होता है कि जैसे मान लो कुछ लोग हैं, राइट है, जो जैसे कि मैंने बताया पानी अगर हम कम पिएंगे तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या रह सकती है, राइट। तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। हमने कुछ समय से हम जो प्रोडक्ट है उसमें इम्प्रूवमेंट भी कर रहे हैं, तो उसका भी फायदा आपको बहुत जल्द मिलेगा, राइट। ये पीपीटी मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा। और मैं तो आप लोगों से यही कहना चाहूँगा भाई देखो प्रोडक्ट यूज़ तो कर ही रहे, साथ में थोड़ी मेहनत अगर एक्स्ट्रा करेंगे तो डेफिनेटली weight loss होता है। देखिए मार्केट में ऐसे भी लोग हैं जो बिना प्रोडक्ट के weight loss करवा देते हैं, राइट। तो हमारे पास तो इतनी पावरफुल प्रोडक्ट है, अगर थोड़ा सा अगर हम एक्स्ट्रा ख्याल रखेंगे, थोड़ा सा एक्स्ट्रा अगर ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली हम हमारे जो टारगेट वेट है उसके ऊपर पहुंच ही सकते हैं, राइट। और अगर हम एक बार हमारे टारगेट वेट पे पहुंच गए तो ये हमारी जो टेस्टिमोनियल है वही काफ़ी होती है बहुत बड़ा business क्रिएट करने के लिए। तो हमें भी ट्राई करना है और हम लोगों का जो टेस्टिमोनियल है उससे हम आने वाले समय में और भी लोगों के लिए एग्जाम्पल बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये weight loss का पूरा प्रेजेंटेशन था। अगर आपको इसके रिलेटेड अगर कुछ भी क्वेश्चन है, राइट, तो आप आपकी जो भी एक्टिव अपलाइन है उसके साथ बैठकर उसका सॉल्यूशन ले सकते हो। आप हम लोगों को भी हमारे जो सोशल मीडिया है वहाँ पर आप मैसेज कर सकते हो, हम उसका रिप्लाई देंगे, राइट। और बहुत जल्द हम लोगों की फिर से मुलाकात होगी। I hope मैं आप लोगों को समझाने में कामयाब रहा हूँ और आप सब लोगों ने इतने ध्यान से और इतने आ, मतलब पेशेंसली मुझे सुना। मैं आप सब लोगों का थैंकफुल हूँ, राइट। तो मिलते हैं बहुत जल्द। Thank you, thank you so much.